नाउ स्टूडेंट्स, अब हम ये देखते हैं कि Facebook के जो एड्स हैं, how we can create them, actually उसको हम क्रिएट कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए Facebook के एड्स को क्रिएट करने के लिए, uh, just like what we did in Google AdWords, AdWords को रन करने के लिए हमें, हमें बेसिकली एक कैंपेन रन करनी पड़ती है। बिल्कुल उसी ही तरह Facebook के अंदर भी हम लोग को एक, एक कंप्लीट कैंपेन हमें क्रिएट करनी पड़ती है और कैंपेन के 6-7 स्टेप्स होते हैं depending upon the template you guys use it, या जो भी टेम्पलेट हम फॉलो करते हैं तो उसके हिसाब से हम एक नई कैंपेन क्रिएट करेंगे। तो I will guide you through, uh, the step by step. हम एक एक स्टेप इंडिविजुअली करके देखते हैं अभी कि जो स्टेप एक कैंपेन को लॉन्च करने के लिए ज़रूरी होती है। जस्ट अ रीकैपर, और रीकैप ये है कि हम ये कैंपेन क्रिएट कर रहे हैं कि जब कोई Facebook का यूज़र आपके प्रोडक्ट का जो भी इंटरेस्ट है या जो भी जिस भी कैटेगरी का आपका प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट को सर्च करेगा या अपना इंटरेस्ट शो करेगा तो आपका ऐड जो हम अभी बनाएंगे वो उसको ऑटोमेटिकली शो होना शुरू हो जाएगा। तो this is how Facebook ad work. तो आइए हम इसको क्रिएट करके देखते हैं। Facebook के ऊपर आपने जब ऐड क्रिएट करना है तो you should have a valid Facebook ID. So let me try to log in there. तो आपने ब्राउजर में जाके लिखना है Facebook dot com slash business slash products. जैसे ही आप प्रोडक्ट्स पे आएंगे तो आपके सामने दो चीज़ें आपको नज़र आनी चाहिए। वो एक नज़र आएगा मुझे क्रिएट एन ऐड जो कि हम अभी क्रिएट करते हैं, और दूसरा है क्रिएट अ पेज। अब मैं क्रिएट अ ऐड पे क्लिक किया तो अब ये ऐड मैनेजर लोड कर रहा है आपके पैनल पे। मैं क्योंकि ऑलरेडी लॉगिन हूँ, मैंने कुछ एड्स ऑलरेडी क्रिएट किए हुए हैं। यहाँ पे आपको टॉप लेफ्ट पे लिखा हुआ नजर आ रहा होगा एड मैनेजर, और उसके बाद आपने ये लेफ्ट हैंड साइड वाले ये आपने सारे के सारे स्टेप्स करने हैं टू कंप्लीट अ कैंपेन। आप यहाँ पे देख रहे होंगे जो पहला स्टेप है किसी भी कैंपेन का, कैंपेन से मुराद सिंपल आसान लफ्ज़ों में अगर मैं आपको समझाऊं, कैंपेन वो सेट ऑफ स्टेप्स है जिसको कंप्लीट करने के बाद जो आपका ऐड है, Facebook का ऐड है, वो उन लोगों तक पहुंचेगा जब लोग अपने इंटरेस्ट की चीज़ को सर्च करेंगे और उनका इंटरेस्ट यानी यूज़र्स का इंटरेस्ट आपके ऐड की जो हम अभी कॉन्फ़िगरेशंस करेंगे, जो इंटरेस्ट यहाँ पे आ, हम बताएंगे उनसे मैच करेगा। और हमने कुछ हमने आ, एक दो टॉपिक पहले ये डिस्कस किया था कि जो फेसबुक का ऐड है वो बेसिकली एक इंटरेस्ट के अगेंस्ट एक ऐड नहीं है। इससे मुराद ये है कि अगर मुझे स्कीइंग अच्छी लगती है तो स्कीइंग से रिलेटेड जो प्रोडक्ट हैं वो दुनिया में एक कंपनी नहीं ऑफर कर रही, there will be you know अच्छी खासी नंबर ऑफ कंपनीज होंगी, हज़ारों में कंपनीज होंगी जो स्कीइंग से रिलेटेड प्रोडक्ट वो सेल करती होंगी या मार्केट करती होंगी। तो मुझे कौन सा फेसबुक ऐड नज़र आना चाहिए? एक वक्त में कोई मुझे एक ही नज़र आएगा तो वो एक कौन सा होगा? वो फेसबुक का अपना नंबरिंग स्कोर था, नंबरिंग एल्गो है जो हम डिस्कस कर चुके हैं। I don't want to go into the detail. तो जो वो आपको ऐड नज़र आ रहा है फेसबुक का ना, हम वो ऐड यहाँ पे अब क्रिएट कर रहे हैं। मतलब now I am acting as a advertiser. आसान लफ्जों में मैं अब एक कंपनी के तौर पर बिहेव कर रहा हूँ, यानी मैं अब एक ऐसी चीज़ ऑफर करने जा रहा हूँ या मैं एक ऐसी चीज़ की कंपेन बनाने जा रहा हूँ जो मैं लोगों तक पहुँचना चाह रहा हूँ, लोगों तक मैं रीच आउट करना चाह रहा हूँ ताकि मेरे लोग मेरे पेज के ऊपर विजिट करें। तो उसका पहला स्टेप ये, इसको हम लोग बोलते हैं कंपेन। इस पूरी चीज़ को कंपेन बोलते हैं। And campaign is not you know a simple step, मतलब इसके अंदर मल्टीपल uh, स्टेप्स हैं जो आपको करने हैं। तो पहला स्टेप ये है कि आपने अपनी कंपेन का ऑब्जेक्टिव सेट करना है। अब ऑब्जेक्टिव के बाद आप नीचे अगर यहाँ पे आएंगे तो आपके पास यहाँ पे तीन कैटेगरीज आ रही होंगी। पहला स्टेप है कि you want to create your brand awareness, यानी आपका ऑब्जेक्टिव लोगों तक पहुंचना। फॉर एग्जांपल आपने कोई सॉफ्ट ड्रिंक लॉन्च की है तो ऑब्वियसली कोई सॉफ्ट ड्रिंक आपकी फेसबुक पेज से बाय नहीं करेगा, तो आप ब्रांड क्रिएट करना चाह रहे हैं कि लोगों को पता लगे कि हाँ एक नया सॉफ्ट सॉफ्ट ड्रिंक मार्केट में लॉन्च हुआ है। दूसरा कि आप लोगों को इंगेज करना चाह रहे हैं या आप ट्रैफिक इंक्रीज करना चाह रहे हैं। ये तीन आपकी ना मेन कैटेगरीज हैं। लेट सपोज मैं यहाँ पे ट्रैफिक पे क्लिक करता हूँ। रीजन कि फेसबुक के अंदर जो असल कंपनीज चाहती हैं ना, one of the main goal वो ये कि लोग फेसबुक के थ्रू उनकी वेबसाइट को रीच आउट करें ताकि उनके प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा यू नो बिके। तो मैं ट्रैफिक पे क्लिक किया तो नीचे उसने मुझसे पूछा what is the name of the campaign you want to set. तो मैं इसको चेंज भी कर सकता हूँ। लेट्स वो मैंने रख दिया फर्स्ट इंप्रेशन स्कीइंग, ये मैंने रख दिया। तो ये हमारा अभी पहला स्टेप हमने कंप्लीट किया है। जब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो it will redirect me to the next page. मैंने कंटिन्यू पे क्लिक किया तो मुझे वो यहाँ पे लेके आ गया।